बीए पार्ट प्रथम के विद्यार्थियों का पुनः मैं इस ऑनलाइन क्लास में स्वागत करता हूँ। जैसा कि पिछली क्लास में निरंतर रूप से हमने पढ़ा था कि जो समुद्र विज्ञान का जो टॉपिक है, महासागरीय जल का तापमान और लवणता। तो पिछली क्लास में हमने ये पढ़ा कि महासागरीय जल के तापमान में अंतर होता है कौन कौन से संस्तर होते हैं, और आज की क्लास में हम इस टॉपिक को निरंतरतः आगे बढ़ाते हुए सागरीय जल के तापमान को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं, अर्थात भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर तापमान में अंतर आता है, ये किन किन कारकों से प्रभावित होता है। सबसे पहला जो कारण है, ये जो कारक है जो महासागरीय जल के तापमान के वितरण को प्रभावित करता है, वो है अक्षांश। भूमध्य के क्षेत्रों में अधिक सूर्य ताप के बावजूद साल भर अधिक वर्षा के कारण तापमान कुछ कम पाया जाता है। उपोष्ण उच्च दाब कटिबंधीय क्षेत्रों में स्वच्छ आकाश, अत्यधिक विकिरण, कम वर्षा तापमान को बनाने में सहायक होते हैं। निम्न अक्षांशों में महासागर अधिक देशांतरी विस्तार के क्षेत्रों में अधिक तापमान पाया जाता है, जबकि अधिक अक्षांश विस्तार वाले क्षेत्रों में कम तापमान पाया जाता है। अब देखिए यहाँ पर जो अक्षांश है वो महत्वपूर्ण रूप से, प्रमुख रूप से महासागरीय जल के तापमान को प्रभावित करता है। भूमध्य रेखा पर सूर्य की किरणें साल भर सीधे चमकती हैं, लेकिन इसके बावजूद भी यहाँ पर तापमान है वो सर्वाधिक नहीं रहता। उसका कारण है कि भूमध्य रेखा पर मेघाच्छादन रहता है और साल भर वर्षा होती है। जबकि अयन रेखीय क्षेत्र हैं, जो कर्क रेखा और मकर रेखा के आसपास के क्षेत्र हैं, जहाँ पर मौसम साफ रहता है और वहाँ पर तापमान अधिक रिकॉर्ड किया जाता है। जबकि उच्च अक्षांशीय क्षेत्रों में सूर्य की किरणें तिरछी पड़ती हैं, जिसकी वजह से वहाँ पर जो महासागरीय जल का तापमान है वो तुलनात्मक रूप से कम होता है। यहाँ पर एक प्रश्न दे रखा है, निम्न में से किस सागरीय क्षेत्र में अपेक्षाकृत अधिक तापमान पाया जाएगा? कैलिफोर्निया खाड़ी, भूमध्य सागर, एड्रियाटिक सागर, मेक्सिको की खाड़ी। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो भूमध्य सागर इसका उत्तर है। तो यहाँ पर एक बात ध्यान रखनी है आपको कि वितरण वगैरह को पढ़ने के लिए आपको राजनीतिक जो मानचित्र है, फिजिकल जो मानचित्र है विश्व का, उसको पढ़ना बहुत जरूरी है और उस पर जितनी आप अच्छी पकड़ रखोगे उतना ही वो अच्छा माना जाएगा। भूमध्य रेखा पर समुद्री जल का वार्षिक औसत तापमान 26 डिग्री सेंटीग्रेड, 20 डिग्री अक्षांशों पर 23 डिग्री सेंटीग्रेड और 60 डिग्री अक्षांशों पर 1 डिग्री सेंटीग्रेड। सागर के सतही जल का औसत तापमान लगभग 22 डिग्री सेंटीग्रेड रहता है। तो पहला जो कारक है जो महासागरीय जल के तापमान को प्रभावित करता है वह है अक्षांश, ध्यान रखना है। नंबर दो, प्रचलित पवनें। अब देखिए पवनें जब चलती हैं तो ये भी महासागरीय जल के तापमान को प्रभावित करती हैं। प्रचलित पवनें अपने साथ समुद्र तल के जल को बहा ले जाती हैं। इसकी पूर्ति के लिए समुद्र के निचले भाग से ठंडा जल ऊपर आता है। इस प्रकार जिस ओर से पवन चलती है वहाँ पर समुद्र के जल का तापमान कम तथा जिस ओर से पवन चलती है वहाँ अधिक रहता है। यही कारण है उष्णकटिबंधों में सनमार्गी पवनों के प्रवाहधीन महासागरों पूर्वी भागों में समुद्री जल का तापमान कम तथा पश्चिमी भागों में तापमान अधिक होता है। इसके विपरीत शीतोष्ण कटिबंधों में पछुआ पवनों के कारण महासागरों के पश्चिमी किनारों पर समुद्री जल का तापमान कम तथा पूर्वी किनारों पर अधिक होता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, पॉइंट है, ध्यान रखना है। कथन कारण का प्रश्न कई बार प्रतियोगिता परीक्षाओं में, जो स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षाएँ जैसे कॉलेज व्याख्याता परीक्षा, असिस्टेंट प्रोफेसर की जो भर्ती परीक्षा होती है, स्कूल व्याख्याता परीक्षा होती है, एनटीए जो नेट का एग्जाम होता है, उनमें ऐसे कॉन्सेप्ट के प्रश्न आते हैं। तो प्रचलित पवनें महासागर जल के तापमान को प्रभावित करती हैं। यहाँ पर मैं एक बात समझा रहा हूँ, आपको ध्यान देना कि जो निम्न अक्षांशीय क्षेत्र है, अर्थात भूमध्य रेखा के और कर्क रेखा और मकर रेखा के मध्य का जो क्षेत्र है, वहाँ पर व्यापारिक पवनें चलती हैं, जो नियति नियत पवन है, मतलब वर्ष भर एक निश्चित दिशा में चलती हैं। चूँकि ये पूरब से पश्चिम की ओर चलती हैं, तो ये जब पवनें चलेंगी तो पूरब से जल को पश्चिम की ओर ले जाएँगी। तो पश्चिम की ओर जब जल ले जाएँगी तो पश्चिम की जो किनारे महासागरों के, पश्चिमी जो भाग है महासागरों के, इन निम्न अक्षांशीय क्षेत्रों में वहाँ तो तापमान अधिक होगा, लेकिन महासागरों के पूर्वी भागों में जहाँ से पवनें जल को हटा करके ले जाती हैं और जिसकी क्षतिपूर्ति के लिए नीचे से ठंडा जल आता है, तो वहाँ तापमान कम पाया जाता है। जबकि इसी कॉन्सेप्ट को यदि हम मध्य अक्षांशीय क्षेत्रों में अर्थात पछुआ पवनों के क्षेत्रों में लागू करें तो विपरीत कंडीशन होगी, क्योंकि कर्क रेखा और साढ़े छियासठ डिग्री रेखा दोनों अक्षांशों में, दोनों गोलार्धों में साढ़े तेईस डिग्री और साढ़े छियासठ डिग्री के जो मध्य का क्षेत्र है, वहाँ पर सामान्यतः पछुआ हवाएँ चलती हैं। पछुआ हवाएँ पश्चिम से पूरब की ओर चलती हैं। तो ये जो हवाएँ पश्चिम से पूरब की ओर चलेंगी तो महासागरों की जो पूर्वी किनारे हैं वहाँ पर तापमान अधिक होता है, जबकि पश्चिमी किनारों पर तापमान कम होता है, क्योंकि वहाँ से जब जल जो हटाया जाता है पछुआ हवाओं द्वारा, उसकी क्षतिपूर्ति के लिए नीचे से ठंडा जल आता है। इसीलिए यूरोप जो महाद्वीप है उसके जो पश्चिमी किनारे हैं वहाँ पर साल भर बंदरगाह खुले रहते हैं और शीतकाल में भी मौसम से ठीक रहता है। तो ये इस तरीके से जो प्रचलित पवनें होती हैं वो आपके महासागरीय जल के तापमान को प्रभावित करती हैं। तीसरा है बिंदु समुद्री धाराएँ। जिन इलाकों में गर्म धाराएँ चलती हैं वहाँ पर तापमान अधिक तथा जिन इलाकों में ठंडी धाराएँ चलती हैं वहाँ का तापमान कम होता है। अब जो धाराएँ होती हैं वो भी तापमान को प्रभावित करती हैं कि अगर कोई धारा, महासागरीय धारा किसी क्षेत्र में पहुँच रही है और वो गर्म धारा है तो वहाँ के तापमान को बढ़ा देती है, जबकि एक धारा जो <clears throat> ठंडी धारा है तो वहाँ पहुँचेगी तो तापमान को कम कर देती है। इस प्रकार ठंडी धाराएँ तटवर्ती क्षेत्रों के तापमान को कम कर देती हैं। यहाँ पर एक कथन कारण का प्रश्न दे रखा है, यूरोप महाद्वीप के पश्चिम में साल भर बंदरगाह खुले रहते हैं। कारण दे रखा है उत्तरी अटलांटिक ड्रिफ्ट द्वारा यहाँ पर गर्म धाराएँ चलती हैं। दोनों सही हैं और व्याख्या भी सही है। उत्तरी अटलांटिक ड्रिफ्ट पश्चिम यूरोप के तटवर्ती क्षेत्रों में तापमान को ऊँचा बनाए रखती है।
चौथा जो बिंदु है महासागरीय जल के तापमान को प्रभावित करने वाला, वो है समीपवर्ती स्थलखंडों का प्रभाव। अब समीपवर्ती जो स्थलखंड है उनका भी व्यापक प्रभाव रहता है। खुले महासागरों का तापमान साधारणतः एक समान रहता है, परंतु स्थलखंडों से घिरे समुद्रों का तापमान ग्रीष्म ऋतु में अधिक व शीत ऋतु में कम होता है। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि खुले सागरों की अपेक्षा स्थलखंड से घिरे हुए सागरों का तापमान अधिक रहता है। निम्न सागरों में से अपेक्षाकृत किस महासागरीय क्षेत्र का तापमान अधिक होता है? लाल सागर, कैरेबियन सागर, सारगेसो सागर, बंगाल की खाड़ी। तो लाल सागर का तापमान अधिक रहता है। अगला जो बिंदु है महासागरीय जल के तापमान को प्रभावित करना, वो है लवणता। अधिक लवण वाला जल अधिक ऊष्मा को ग्रहण कर सकता है, अतः उसका तापमान भी अधिक रहता है। प्लावी हिमशैल, प्लावी हिमशैल मतलब होता है जो उच्च अक्षांशीय क्षेत्रों से जो तैर करके शिलाखंड आते हैं हिम के, तो उनसे भी तापमान पर प्रभाव पड़ता है। प्लावी हिमशैल क्षेत्रों में जाकर तापमान को कम कर देते हैं। ग्रीष्मकाल में निम्न अक्षांशीय क्षेत्रों की ओर बहकर चले जाते हैं। अर्थात जब प्लावी हिमशैल उच्च अक्षांशीय क्षेत्रों से बहकर के निम्न अक्षांशीय क्षेत्रों में आएँगे तो वहाँ के तापमान को कम कर देंगे। तो ये जो बिंदु हैं जो महासागरीय जल के तापमान को प्रभावित करते हैं। पुनः मैं दोबारा आपको रिपीट कर रहा हूँ, सबसे इंपॉर्टेंट जो बिंदु है, इंपॉर्टेंट जो कारक है महासागरीय जल के तापमान को प्रभावित करने वाला, उसमें नंबर एक आता है अक्षांश, नंबर दो आता है प्रचलित पवनें, इसी प्रकार से महासागरीय धाराएँ, इसके बाद स्थलखंड का वितरण, प्लावी हिमशैल। तो ये बिंदु महासागरीय जल के तापमान को प्रभावित करते हैं। अब है तापांतर। ऋतु परिवर्तन के साथ साथ महासागरीय जल के तापमान में अंतर होता रहता है, जिसे वार्षिक तापांतर कहते हैं। यह परिवर्तन महाद्वीपों के तापमान से कम रहता है। आकार में अंतर के कारण अटलांटिक महासागर में प्रशांत महासागर की अपेक्षा तापांतर अधिक होता है। अर्थात देखिए, जो भी जलीय बॉडी, जो वाटर बॉडी है, जितनी बड़ी रहेगी आकार में, उसमें तापांतर कम रहेगा, और छोटी जो वाटर बॉडी होती है उसका तापांतर अधिक होता है। क्योंकि आकार के हिसाब से प्रशांत महासागर अटलांटिक महासागर की तुलना में लगभग लगभग दो गुना आकार रखता है, जिस कारण से प्रशांत महासागर में तापांतर कम रहता है और अटलांटिक महासागर में तापांतर अधिक रहता है। इसी प्रकार उत्तरी गोलार्ध महाद्वीपों का विस्तार अधिक तथा तापांतर भी अधिक है, जबकि दक्षिणी गोलार्ध महासागरों का विस्तार अधिक तथा तापांतर कम है। अब उत्तरी गोलार्ध में जो जलीय भाग है वो दक्षिणी गोलार्ध की अपेक्षा कम है, जिसकी वजह से दक्षिणी जो गोलार्ध है उसमें आकार में जलीय बॉडी अधिक होने की वजह से तापांतर कम रहता है, जब उत्तरी भाग में अधिक रहता है। महासागरीय जल के गर्म होने की प्रक्रिया भी अलग अलग तरह से होती है। महासागरीय जल को ऊष्मा की प्राप्ति मुख्यतः दो विधियों से होती है। सौर ऊर्जा के विकिरण के अवशोषण द्वारा, पृथ्वी की आंतरिक ऊष्मा के कारण महासागरों में उत्पन्न संवहन धाराओं द्वारा।
निम्न में से सर्वाधिक तापांतर देखा जाएगा लाल सागर में, सारगेसो सागर में, हडसन की खाड़ी में, दक्षिण चीन सागर में, लाल सागर में। तो इस तरीके से ये टॉपिक था महासागरीय जल के तापमान को प्रभावित करने वाले कारक। तो यहाँ पर ये बात ध्यान रखनी, ये प्रश्न कई बार टिप्पणी में यह आपके पूछ लिया जाता है। तो महासागरीय जल को तापमान को प्रभावित करने वाले कारक हैं वो आपके अक्षांश, प्रचलित पवनें, महासागरीय धाराएं, प्लावी हिमशैल इत्यादि जो कारक हैं वो महासागरीय जल के तापमान को प्रभावित करते हैं। यहाँ पर एक वर्क लिख लीजिए आप, होमवर्क के रूप में एक प्रश्न लिखिए, महासागरीय जल के तापमान को प्रभावित करने वाले कारकों की विस्तृत विवेचना कीजिए। महासागरीय जल के तापमान के वितरण को प्रभावित करने वाले कारकों की विस्तृत विवेचना कीजिए। धन्यवाद। Thank you, thank you so much.